OPS और NPS के बीच केंद्र सरकार ने ख़त्म किया बहुत बड़ा अंतर, यानी कि OPS और NPS में जो अंतर था उसमें से एक अंतर को केंद्र सरकार ने के वित्त मंत्रालय ने ख़त्म कर दिया है। आखिर वो अंतर क्या है, इस वीडियो में आपको हम पूरा डिटेल से बताएंगे। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को Subscribe कर लीजिए, घंटी के बटन को दबाइए ताकि सबसे पहले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिले। दोस्तों, भारत सरकार के वित्त मंत्रालय ने व्यय विभाग के तहत केंद्रीय पेंशन लेख कार्यालय द्वारा 18 दिसंबर को जारी एक कार्यालय ज्ञापन में यह बात कही गई है। केंद्रीय सिविल सेवा पेंशन नियम 1972 अब केंद्रीय सिविल पेंशन नियम 2021 के तहत पेंशन फैमिली पेंशन की प्रक्रिया होती है और इसमें एक बहुत बड़ा विभेद था, यानी बहुत बड़ा अंतर था, उसको केंद्र सरकार ने ख़त्म कर दिया है। नेशनल पेंशन सिस्टम यानी NPS में इनवैलिड यानी विकलांगता पेंशन और फैमिली पेंशन के मामले में जो पेंशन भुगतान आदेश यानी पीपीओ नंबर जारी होता था उसे एन सीरीज के तहत जारी किया जाता है। अगर OPS से जुड़ा कोई केस है तो उसमें इस तरह का कोई अक्षर जिससे उसकी श्रेणी का पता चले जारी नहीं होता था। NPS में पीपीओ नंबर जारी होता है जो उस वक्त एन लिखा जाता है। अब यह विभेद, यह जो अंतर था, यह खत्म कर दिया गया है, यानी विकलांगता पेंशन या फैम, फैमिली पेंशन की फाइल पर पीपीओ नंबर जारी करते वक्त कोई विभेद नहीं किया जाएगा। अब एन श्रेणी हटा दी गई है, यानी अगर फाइल पे एन लिखा आता था तो अगला कर्मचारी को पता चल जाता था कि बंदा जो है New Pension Scheme के तहत बेनिफिशियली बेनिफिटेड था और इसमें एक आ, क्या बोलते हैं अपना डिफरेंस उत्पन्न किया जाता था कि भाई ये NPS का है, न्यू पेंशन का है, ये ओल्ड पेंशन का है, तो उसको थोड़ा प्योरिटी अलग तरीके से दिया जाता था। इसी इसी विभेद का, इसी अंतर को ख़त्म करने के लिए भारत सरकार के वित्त मंत्रालय ने एक नया आदेश 18 दिसंबर को जारी किया है और इस आदेश के तहत कहा गया है कि NPS में जब भी कोई पीपीओ इशू होता है तो उसमें एन यानी NPS श्रेणी लिखा रहता है, यह अब नहीं लिखा जाएगा। बाकी सभी बातें एक समान होगी, लेकिन अब पीपीओ नंबर में एन जो लिखा जाता था वो अब नहीं होगा। इस विभेद से संबंधित लाभार्थी को यह एहसास होता है कि वह पुरानी पेंशन में है या NPS में। अब वित्त मंत्रालय के कार्यालय ज्ञापन से इस अंतर को मिटा दिया गया है, यानी भले ही वह कोई केस बोर्ड आउट होने का हो या फैमिली पेंशन का हो, सब में यह डिफरेंस हटा दिया गया है। यह बहुत ही अच्छा है कि एक ऑफिस में भी इनके साथ NPS वालों के साथ डिफरेंस किया जाता था, भेदभाव किया जाता था, उसको सरकार ने ख़त्म करने का नया प्रावधान ला दिया है। इस पर आपका क्या विचार है हमें comment बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। मिलेंगे ऐसे इन्फॉर्मेशन के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।